तो कौपर दोस्तों वापस से अपना सर उठा रहा है तेजी की और तो थोड़ा सा संबल के रहें कब तेजी हो सकती है और कितने लेवल देखने को मिल सकते हैं उसके बारे में डीटेल में हम यहाँ पर वीडियो के अंदर चर्चा करेंगे तो पहले बात करते हैं सपोर्ट जोन के उपर तो पहला सपोर्ट जोन रहेगा 6.72 से लेके 6.70.50 का लेवल अगर हम यह 6.70 का लेवल नीचे की तरब काटते हैं तो फिर यहाँ से 6.64.50 इंपोटन लेवल है उसके नीचे 6.58 फाइनल हमारा सपोर्ट रहेगा फाइनल से लेके 645 के जो लेवल है वो अमें देखने को मिल सकते हैं तो यह रहे कॉपर के सपोर्ट लास्ट पिक के अंदर तो वीडियो नहीं बना पाया था लेकिन उससे पहले ही हमने बात कि थी कि एक छोटा चा करेक्शन हो सकता है तो वो करेक्शन भी देखने को मिला और 645 की उम रेड कर पा रहे हो कि अगर मेरा ट्रेडिंग सेट अप देखना चाते हो यूज करना चाते हो उसका बैनेफिट लेना चाते हो जो कि इंप्राडे के अंदर स्विंग के अंदर कभी भी आप यूज कर सकते हो तो वो नीचे डिस्केशन के अंदर लिंक दिया गया है वो लि benefit उठा सके तिक कोई यह ना कह सके कि ज़्यादा पॉष्ट है तो सीखिये लर्ण कीजिए फिर आपकी किस्मत है कि आप कितना उसका benefit उठा सकते हो बात करते रेजिस्टेंस के ऊपर तो रेजिस्टेंस क्या रहेगा next week के लिए 676.50 से 678.50 का लेवल अगर हम यह लेवल उपर की दरफ काटते तो 683.50 हमारे लिए पहला important लेवल है उसके उपर 688 फाइनल हमारा टारगेट रहेगा फाइनल टारगेट जैसे ही sustain करता है तो 694 से लेके 705 के लेवल जो है वो अगले आने वाले समय के अंदर देखने को मिल सकते है 705 अगर sustain कर पाते तो 725-745 के लेवल बड़ी आसानी से जा सकते है आने वाले समय के अंदर मुझे ऐसा लग रहा है दोस्तों की यह लगबग लगबग 1000 का लेवल भी दिखा दे तो भी कोई नया नहीं लगेगा मुझे अभी कि हम कड़े 645 के उपर वहां से 1000 बोल रहा हूं तो ऐसी तेजी के लिए उसमें चड़ाव उतार भी बहुत आएंगे उस टाइम पर आपको मेरा जो ट्रेडिंग सेटप है वह आपको बेनिफिट करा सकता है यह तो वीडियो तो डालता ही रहूंगा लेकिन पीच में डेली करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो